नमस्कार मित्रों, जय माता दी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी ज्यादा आज के इस ज्ञानवर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में।
वृश्चिक राशि वालों।
पूरे 12 करोड़ की संपत्ति हाथ लगेगी। जी हां, ध्यान रहे, जोश में आकर होश मत खो बैठता और यह मौका अपने हाथों से जाने मत देना। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो होने वाला है सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हां दोस्तों, अब आप हो जाओ तैयार, क्योंकि आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत बड़ी गुप्त खबर और एक रहस्यमयी जानकारी। दोस्तों बता दें कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यह गुप्त खबर आपको हर हाल में मिलकर रहेगी, क्योंकि ऊपर वाले प्रभु श्री राम जी का बहुत बड़ा आदेश आ गया है। जी हां, और यह जो खुशखबरी आपको मिलने जा रही है, यह खुशखबरी भी प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से ही मिलने वाला है। इसलिए अब आप हो जाइए तैयार, क्योंकि अब आपका जीवन बदलने वाला है और आपका भाग्य उदय होने वाला है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से इतना बड़ा गुप्त खबर आपको मिलने वाला है, इसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि आखिर इतनी बड़ी खुशखबरी हमें कैसे मिल सकता है। आप खुद कह उठोगे कि हमारी तो किस्मत खराब थी, हमें तो फूटी कौड़ी भी नहीं मिल पा रही थी, लेकिन इतनी बड़ी खुशखबरी और इतना बड़ा सरप्राइज कैसे मिल सकता है। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सब ऊपर वाले प्रभु श्री राम जी का लीला है। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको दो बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी और पूरे 12 करोड़ की संपत्ति हाथ लगेगी। वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से अब आपकी लॉटरी लग चुकी है। अगले 24 घंटे के अंदर खुशखबरी का कॉल आने वाला है, इसलिए सभी कामों को छोड़कर सबसे पहले आज की इस वीडियो को देख लो दोस्तों, आपकी टूटी फूटी किस्मत संवर जाएगी। जी हां, क्योंकि प्रभु श्री राम जी ने पूरे 12 करोड़ संपत्ति की घोषणा कर दी है। ध्यान रखिएगा, कोई आसपास में ना हो तभी वीडियो देखना, और याद रखिएगा, भूल कर भी वीडियो को मिस मत करना और ना ही इसकी करना, वरना ये जो बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, ये खुशखबरी आपको नहीं मिलेगी। आप ताकते ही रह जाओगे और लोग इसका फायदा उठाकर चले जाएंगे। दोस्तों, खुशखबरी तो आपको बहुत मिला होगा, लेकिन ऐसी खुशखबरी जो आपकी जिंदगी बदल दी, आपका पूरा भविष्य परिवर्तित कर दे, ऐसी खुशखबरी आपको आज तक नहीं मिला होगा और ना ही आगे किसी को मिलने वाला है। देखिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपकी राशि वालों को इतनी बड़ी खुशखबरी इसलिए मिल रही है क्योंकि इस समय अवधि में आपकी कुंडली में कई ऐसे बड़े शुभ योग, राजयोग और धन योग का निर्माण हुआ। जी हां, बता दें कि अगले 24 घंटे के अंदर आपको एक बहुत बड़ी गुप्त खबर की प्राप्ति होने वाली है। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे साथियों, पूरे घर को ताला लगाकर वीडियो देखना, कैमरा बिल्कुल खाली हो और आप बिल्कुल अकेले हो, तभी आज की इस वीडियो को स्टार्ट करना और स्टार्टिंग से लेकर एंड तक वीडियो देखना, ताकि यह मौका और इस मौके का लाभ केवल आपको ही मिले। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से अब आपकी किस्मत रंग लाने वाली है। जी हां, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन, बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है, जो कि सबका होश उड़ाकर रख देंगे। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब आपके जीवन में बहुत बड़ा बवाल होने वाला है और बहुत बड़ा चमत्कार पे चमत्कार होने वाला है, जिसे देखकर पूरा परिवार खुशी से झूम उठेगा। जी हां, और आपकी आंखों से खुशी के आंसू नहीं रुकेंगे। जी हां, एक प्रकार से यूं कहे कि आपके दोनों आंखों से खुशी की गंगा बहने वाली है। दोस्तों, मजबूरी में इतनी बड़ी खुशखबरी और इतनी बड़ी सच्चाई बता रहा हूं, वरना ही खुशखबरी आपको कोई भी नहीं बताता। जी हां, आज केवल और केवल नसीब वाला ही वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख पाएगा, जिनकी किस्मत अच्छी होगी, क्योंकि अब आपकी जिंदगी करवट लेने वाली है। पहले जैसी अब आपकी जिंदगी नहीं रहेगी। आपके जीवन में खूब सारा धन दौलत, रुपया पैसा, गाड़ी बंगला, घर द्वार, इज्जत मान प्रतिष्ठा व अन्य सभी प्रकार के सुख मिलने वाला है और एक झटके में आप जो चाहोगे वह खरीद सकते हो और अपने घर ला सकते हो। जी हां, कहते हैं ना, किस्मत मेहरबान तो गधा भी पहलवान। अब आपके दुश्मन बिन पानी के मछली की तरह तड़पेंगे। अब उनकी रातों की नींद और दिन की नींद, चैन, भूख, प्यास सब गायब हो जाएंगे आपकी तरक्की और कामयाबी देखकर, क्योंकि प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से बड़े बड़े लाभ, बड़े बड़े धन लाभ, बड़ी बड़ी खुशखबरी, बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति आपके जीवन में होने वाला है। जी हां, बता दें कि अब आने वाले समय में आपके आसपास के सभी चीज बदलना शुरू हो जाएगा। अब आपकी जिंदगी बिल्कुल राजाओं की तरह होने वाली है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का चाल पूरी तरह से बदल गया है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब किसी के जीवन में एक साथ इतने बड़े बदलाव और परिवर्तन दिखाई देते हैं तो खुशी के मारे उनके अंदर फूले नहीं समाने लगते हैं। जी हां, और अब ऐसा ही आपके साथ आपके जीवन में ही होने वाला है। एक प्रकार से यूं कहें कि जिस इंसान को उम्मीद से ज्यादा मिलने लगता है, वह इंसान खुशी से रोने लगता है, खुशी से पागल हो जाता है। आप भी खुशखबरी सुनकर पागल मत हो जाना, क्योंकि मुझे पता है इतनी बड़ी खुशखबरी और इतना बड़ा भयंकर बदलाव, चमत्कार आपके जीवन में पहली बार होने जा रहा है। थोड़ी देर के लिए आपको भी लगेगा कि कहानी में सपना तो नहीं देख रहा हूं, यह सब कहीं गलत तो नहीं है, झूठ तो नहीं है। लेकिन दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, भले आपको यकीन ना हो, लेकिन यह ना ही कोई सपना है और ना ही कोई गलत अफवाह है। यह बिल्कुल हकीकत है। सही और गलत क्या सही है और क्या गलत है, यह आपके आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर पता लगने वाला है। दोस्तों, यह समय ज्यादा उछल कूद करने का समय नहीं है। यह समय सिर्फ और सिर्फ खुशियां मनाने का समय है। यह समय खुश होने का समय है और ईश्वर को याद करने का समय है, ईश्वर को स्मरण करने का समय है, क्योंकि भगवान की महिमा और भगवान का लीला आप अपनी आंखों से देखोगे। दोस्तों, खुशी के आंसू अब आप नहीं रोक पाओगे। और यह बात मैं आपको फुल गारंटी के साथ कहता हूं, क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा बदलाव आपकी जिंदगी में लेकर आ रहा है। दोस्तों, हर बार की तरह आज भी इस वीडियो को, इस महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि ऐसा ग्रह गोचर और महासंयोग आपकी कुंडली में फिर कब जाकर बनेगा, इसका कोई ठिकाना नहीं है और ना ही कोई अता पता है। जिस चीज के बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचे थे, वह चीज भी अब आपको एक झटके में मिलने वाला है। जी हां, आपके पलक झपकते ही आपके चारों बगल सब कुछ बदलना शुरू हो जाएगा। जी हां, यहां तक असंभव चीज भी संभव होने लगेगा, क्योंकि अंतरिक्ष के ग्रह सितारों ने दे दिया है बड़ा संकेत। अब आपके सारे रिकॉर्ड टूटने वाले हैं। जी हां, आपका वर्तमान, भूत, भविष्य सब कुछ बदलता हुआ नजर आएगा, क्योंकि सितारे कहते हैं कि आने वाले अगले मात्र 24 घंटे के भीतर तीन बहुत बड़े भयंकर बदलाव होने वाले हैं। जी हां, और साथ ही साथ एक बहुत बड़े देवता भी आपके घर अपना भेष बदल कर आने वाले हैं। आखिर कौन है वह देवता जो अगले 24 घंटे के अंदर आपके घर पर अपना शुभ पर रखने वाले हैं, यह भी हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, यह जो देवता आपके घर पर आने वाले हैं कि देवता पिछले समय में भी दो बार आपके घर पर आए हैं, लेकिन आप समझ नहीं पाए, उनके इशारों को जान नहीं पाए। अगर समय रहते जान लेते, समझ लेते और उनके संकेत को पहचान लेते तो पहले ही आपकी जिंदगी बदल गई होती। यह जो आप घुट घुट कर अपने जीवन को जी रहे हैं, अपनी जिंदगी में दुख दर्द झेल रहे हैं, इसकी नौबत कभी नहीं आती। जी हां, लेकिन आप समझते ही नहीं हैं। आप हर हमेशा अपने जिद पर पड़े रहते हैं। आपको बिल्कुल भी जिद्दीपन नहीं करना है। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में यदि आप प्रभु श्री राम जी के सच्चे भक्त हैं तो आप प्रभु श्री राम जी का अंदर ना करें। कमेंट बॉक्स में 3 बार से प्रभु श्री राम जी का नारा अवश्य लगाइएगा। प्रभु श्री राम जी आपके भाग्य बदल लेंगे और आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी खुशखबरी देंगे। बधाई हो, जीत का माला आपके गले चढ़ेगा।
जी हां, जानकारी के लिए बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आप बहुत बड़ी विजय प्राप्त करोगे, बहुत बड़ी जीत हासिल होगी, जिससे आपके गले में जीत की माला होगी। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब मालिक बनने का समय आ गया है। अब आप नौकर नहीं, सीधा मालिक बनोगे। राजा की कुर्सी यानी कि राज सिंहासन पर बैठकर राजा बनोगे, क्योंकि भगवान ब्रह्मा जी ने दे दिया है बहुत बड़ा आदेश। अब आप भगवान ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से बहुत आगे तक जाओगे और आप अपने जीवन में ही खूब सारा तरक्की करोगे, खूब सारा धन दौलत रुपया पैसा कमाओगे। जी हां, इसलिए सभी कामों को छोड़कर सारे महत्वपूर्ण कार्यों को कुछ समय के लिए स्थगित कर दें और आज की वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने वाले हैं। जो भी बात बताएंगे यह सभी बात आपके जीवन में ही 100% सटीक बैठने वाली है। एक भी बात अगर झूठ निकली या फिर गलत हुआ तो आप जो कहोगे वह करने के लिए हम तैयार हैं, क्योंकि खगोलीय विश्लेषण तथा पंचांग गणना करने के बाद आज की है वीडियो आपकी फायदे के लिए बनाए हैं। अब आपको सिर्फ और सिर्फ लाभ होगा। जी हां, मेहनत कम और लाभ ज्यादा। पहले आपके जीवन में ऐसा होता था कि आप मेहनत ज्यादा करते थे और लाभ कम होता था, लेकिन ऐसा अब आपके जीवन में नहीं होगा। अब आपको कम मेहनत में बड़ी सफलता मिलेगी। जी हां, चाहे वह किसी भी क्षेत्र हो, नौकरी का क्षेत्र हो, व्यापार का क्षेत्र हो, करियर का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो या बिजनेस का क्षेत्र हो, हर एक क्षेत्र में आपको लाभ होगा, आपको विशेष सफलता मिलेगी। जी हां, क्योंकि इस समय ग्रह गोचर में कई ऐसे शुभ संयोग निर्मित हो रहे हैं जिसका शुभ प्रभाव सीधा सीधा आपकी राशि वालों के जीवन पर पड़ने वाला है। अब आप हर एक क्षेत्र में जीत हासिल करोगी, चाहे वह नौकरी हो या फिर कोर्ट कचहरी का मामला, सब जगह आपकी जीत होगी और आपके दुश्मन परस्त होंगे। आपके दुश्मनों की बोलती बंद हो जाएगी। आपका दुश्मन अब आपके सामने बोल भी नहीं पाएंगे, आंख उठाकर नजर से नजर मिलाकर बात भी नहीं कर पाएंगे। जी हां, ऐसा भाग्यशाली जीवन आपके जीवन में आ गया है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, बहुत समय पश्चात भगवान ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से आपकी कुंडली में तरक्की के योग दिखाई दे रहे हैं, धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जिससे कि अब आपको काफी बड़ी मात्रा में धन मिलेगा और आप अपने जीवन में रफ्तार के साथ आगे बढ़ोगे, तरक्की पर तरक्की करते जाओगे। जी हां, अब आपकी बिगड़ी से बिगड़ी किस्मत सुधरने वाली है, लेकिन अब आपको सावधान हो जाना है, क्योंकि आपके पीछे कुछ दुश्मन लग चुके हैं। वह आपको परेशान करने के लिए डरने की कोई बात नहीं है। वह आपको कुछ बिगाड़ नहीं सकता, सिर्फ परेशान ही कर सकता है। वह भी अगर आप मेरे द्वारा बताए गए बातों पर चलेंगे, कुछ विशेष बातों को ध्यान में रखेंगे, कुछ सावधानी बरतेंगे, तो वह लोग आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा।
दोस्तों, दुश्मन कभी नहीं चाहती हैं कि आप उनसे आगे बढ़े, आप उनसे ज्यादा तरक्की करें। आपका दुश्मन हर वक्त एक नया षड्यंत्र रचते हैं, लेकिन आप देवी देवता के प्रिय हैं। आप सभी देवी देवताओं को मानते हैं, भक्ति भाव रखते हैं, पूजा पाठ करते हैं, इसीलिए वे लोग अभी तक आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाए हैं और आगे भी आपका कुछ नहीं उखाड़ पाएगा। जी हां दोस्तों, भगवान से हम आपके लिए बस इतना ही प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान, हे प्रभु, हे ईश्वर, आपकी खुशियों को किसी की नजर ना लगे, आपके जीवन में खुशियां, आजादी ऐसे ही बरकरार बनी रहे। भगवान आप सभी का भला करना। दोस्तों, आपके गले में जीत की माला चढ़ेगी, इसीलिए दुश्मन आपके पीछे पड़े हुए हैं। बहुत बड़ी संपत्ति आपको मिलने वाली है और यह संपत्ति वो लोग आपसे छीनना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों, आप चिंता ना करें, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस समय आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, कौन आपका दुश्मन है, किन लोगों से बचकर रहना है, किन लोगों से दूर रहना है, सारी बातें वीडियो के अंदर दिया गया है। आपको करना कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा समय निकालकर वीडियो को अंत तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी भोले बाबा के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय भोले बाबा प्रेम से लिखिएगा। भोले बाबा आपके सारे बिगड़े काम बना देंगे। दोस्तों, जीत का माला आपके गले चढ़ेगी। आज इनकम में बढ़ोतरी होगी, कई महत्वपूर्ण फैसला ले पाएंगे, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, पुराने समय से पेंडिंग पड़े कामों को पूरा करेंगे, कई महत्वपूर्ण फैसला ले पाएंगे, रुका हुआ धन मिलेगा, फंसा हुआ पैसा मिलेगा, करियर, बिजनेस, व्यापार को लेकर कोई बड़ा डिसीजन ले सकते हैं, पुराने कामों से लाभ होगा, कोर्ट कचहरी में कोई मामला, कोई कैसे लंबे समय से चल रहा था तो उसमें भी जीत मिलेगी। फैसला आपके पक्ष में होता दिखाई दे रहा है। भाई बहनों का मान सम्मान व सहयोग बना रहेगा। किसी नए मित्र से जबरदस्त लाभ होगा, कोई नया मित्र बन सकता है। कुछ अधूरे कार्य पूरा करेंगे, महत्वपूर्ण कार्यों में सफलता प्राप्त करेंगे। लंबे समय से चले आ रहे बात विवाद दूर होंगे और परिवार को लेकर चल रही अनबन, झगड़ा, झंझट से छुटकारा मिलेगा। परिवार में सुख शांति आएगी, घर का माहौल खुशनुमा रहेगा। नए काम की शुरुआत करेंगे, लेकिन आलस को अपने ऊपर हावी न होने दे, क्योंकि आलस के कारण कई महत्वपूर्ण काम अधूरे रह सकते हैं। काम को समय पर करें, इस समय उम्मीद से ज्यादा लाभ होगा और आज किसी नजदीकी संबंधों से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। नौकरी में प्रमोशन होगा। नई नौकरी की तलाश कर रहे लोगों के लिए समय अनुकूल रहेगा, नई नौकरी प्राप्त हो सकती है। पुरानी नौकरी में प्रमोशन हो सकता है, वेतन में वृद्धि हो सकती है, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। तेजी रफ्तार से आप जीवन में आगे बढ़ोगे, सफलता प्राप्त करोगे और अपने मंजिल तक पहुंचोगे। जॉब को लेकर कोई परेशानी थी, किसी प्रकार की कोई चिंता थी तो आपकी चिंता दूर होगी। कोई बड़ी डील फाइनल होगी, रुका हुआ फंसा हुआ पैसा मिलेगा। आज आपके भावनाओं में बहने की उम्मीद थोड़ी ज्यादा है। किसी छोटी सी बात पर भी आप उदास हो जाएंगे या पुराने बेहतर समय को याद करने लगेंगे। किसी पुराने दोस्त से संपर्क साधने की कोशिश कर सकते हैं। आज आप अपनी वर्तमान समस्या को सुलझाने के लिए कोई संतोषजनक समाधान खोजने या किसी की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने के मूड में हैं। आज आप खुशी मनाने के मूड में अधिक रहेंगे, लेकिन आपको यह भी समझना चाहिए कि अपनी अस्वास्थ्यकर जीवन शैली के चलते आप आप अपने स्वास्थ्य को बहुत नुकसान पहुंचाने पर तुले हुए हैं। आपको अपनी डाइट और शारीरिक मेहनत सहित सभी चीजों में कमी लानी होगी। लत वाली चीजों जैसे तंबाकू, अल्कोहल और ड्रग्स से भी आपको दूर रहना है, क्योंकि इनसे आपके स्वास्थ्य को गंभीर खतरा हो सकता है। आप अपने प्रेम से संबंधित रिश्तों में कड़ी डीडीएच वाहट और जटिलताएं तलाश सकते हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपने साथी पर विश्वास करने में असमर्थ महसूस कर सकते हैं और अपने रिश्ते को तोड़ने के बारे में भी सोच सकते हैं। हालांकि संभावना है कि अपने साथी के बजाय मुद्दे आप में ही निहित हैं और कोई भी कदम उठाने से पहले विश्लेषणात्मक तौर पर जरूर सोचें। आज आपको अप्रत्याशित रूप से खोया धन मिल सकता है, जिससे आसानी से आप अपनी सभी वित्तीय प्रतिबद्धताओं को पूरा कर पाएंगे। यह आपकी वर्तमान वित्तीय स्थिति को काफी राहत प्रदान करने वाला होगा। हालांकि इस धन को बहुत बुद्धिमानी से खर्च करना होगा, क्योंकि हो सकता है कि आपका ये धन खत्म या कम हो जाए, लेकिन आपके दायित्वों का निर्वाह पूरा न हो पाए। आपको बचत के रूप में कुछ राशि रखनी चाहिए ताकि जरूरत पड़ने डैडी एचने पर वह कुछ काम आ सके। इस बात की संभावना है कि कोई आपके आसपास आपके विचार चुराकर आने करियर में प्रगति करना चाहता है, इसीलिए किसी से बात करते हुए सावधान रहें। आपको इस समय बढ़ी गंभीरता से अपने हित के बारे में सोचना है। अपने लंबे सहकर्मी रह चुके लोगों के साथ भी अपनी जानकारियां साझी न करें। इस दौरान धीरज से काम लेंगे तो जल्दी ही अपने शुभचिंतकों को भी पहचान जाएंगे। आपको आज अपनी शारीरिक शक्ति की परीक्षा नहीं लेनी चाहिए, लेकिन आपकी गर्दन और कमर में हल्का दर्द महसूस हो सकता है। जिनको पहले कभी कोई चोट लगी होगी या गठिया बाएं से परेशान व्यक्तियों को ज्यादा तकलीफ महसूस हो सकती है। इसीलिए आज कोई अधिक शारीरिक मेहनत वाला काम न करें। आज आपको आराम करना चाहिए। आप हल्का फुल्का योग कर सकते हैं, लेकिन आपको ऐसा किसी प्रशिक्षित इंस्ट्रक्टर की देखरेख में ही करना चाहिए।
आप में से जो अकेले हैं वे अपने संबंध की शुरुआत करने की योजना बना रहे हैं। जो पहले से ही किसी के साथ समर्पित संबंध में बंध चुके हैं वे अपने रिश्ते का खोया हुआ रोमांस वापस पाने की कोशिश करेंगे। सभी चुनौतियों पर आपका साहस भारी पड़ेगा और आप किसी भी चीज से नहीं डरेंगे। आज आप एक दार्शनिक मुद्रा में रहेंगे और गहरी सोच वाली ऐसी किसी भी नौकरी में आज आप सफलता को छुएंगे। शिक्षकों, वकीलों, दार्शनिकों, प्रचारकों और राजनेताओं के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन आपको सांसारिक एवं जीवन के गहरे सवालों के बीच ध्यान देने की जरूरत है। व्यावहारिक स्थिति से अपना मुख मोड़ना आज आपकी सबसे बड़ी समस्या है। आज अपने अपने ही भीतर शक्ति का नया अद्वितीय स्रोत ढूंढ लेंगे और आपको यह अनुभव होने लगेगा कि आप अपने जीवन में जिन समस्याओं से अब जूझ रहे हैं उनसे निपटने के लिए आपको किसी भी बाह्य मदद की जरूरत नहीं है। आप आसानी से खुद ही सब कर सकते हैं। इस बात का अनुभव आपको आज हो जाएगा। आज आपकी सेहत अच्छी है क्योंकि आज आप भावनात्मक रूप से खुश हैं। आय आप में आत्मविश्वास झलक रहा है। आय भावनात्मक स्थायित्व और खुशी में कोई ऐसी शक्ति होती है कि वह अंदर से बाहर तक राहत देती है। आय आप सकारात्मकता से भरे हैं। आय आज कोई महत्वपूर्ण कार्य निपटाने के लिए बहुत अच्छा दिन है। आय सफलता और पहचान मिलने की अच्छी संभावनाएं हैं। आय आप आज किसी ऐसे से मिल सकते हैं जो इतना परफेक्ट है कि यकीन ही न हो, लेकिन अपनी किस्मत पर भरोसा रखें, आप सही आदमी से मिले हैं। यहां तक कि अगर आपका दिमाग कहे कि ऐसा नहीं हो सकता तो भी आज आप अपने दिल की सुन और मान सकते हैं। इस बार रोमांटिक लाइफ वैसी ही होगी जैसी आप चाहते हैं। एक सार्थक रिश्ता बनाने के इस मौके को हाथ से न जाने दें। आज आपका वित्त और धन अस्थिर रह सकते हैं और आप अपने आप को नुकसान की स्थिति में पा सकते हैं, पर आप ज्यादा चिंता न करें क्योंकि यह एक छोटा नुकसान हो सकता है। सतर्क रहे। आपका परिवार हमेशा आपके साथ है और आपके बचाव में खड़ी रहा है। आप बहुत जल्दी इस घाटे को पूर्ण करने में सक्षम हैं। यदि आप एक व्यवसाय में हैं तो आपके लिए एक अतिरिक्त कदम उठाने के लिए आपके कर्मचारी आपके साथ हैं। आप उनके साथ विनम्र रहे और समय आने पर उन्हें उचित इनाम दे। आज का दिन अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए बिल्कुल सही है। आज आप सामान्य से अधिक आक्रामक और दृढ़ व्यवहार करेंगे। इससे आसपास के लोगों को आश्चर्य होगा। उन्हें शायद आपके बारे में अपनी राय बदलने पर भी मजबूर होना पड़े, लेकिन उनके आश्चर्य की भावना से आपको आज जरूरी मौका मिल जाएगा। इस अवसर का फायदा उठाने से न चूकें।
ग्रहों की स्थिति कुछ ऐसी बन रही है कि आपको काफी मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ एच सकता है, लेकिन यह समय वास्तव में इतना बुरा नहीं होगा।
आप हाल फिलहाल ही किसी की ओर आकर्षित हुए हैं, लेकिन आप दोनों ही एक दूसरे को अभी अधिक महत्व नहीं दे रहे। आप उनके बारे में सोचते हैं और अगर आप छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज कर सकें तो यह आपके लिए जिंदगी का यादगार रिश्ता बन सकता है। आज का दिन काफी मुश्किलों से भरा रह सकता है और आपको सख्त नियमों का पालन करते हुए काफी कठिन परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन यह आपके भविष्य की योजनाओं के लिए एक ठोस आधार बनाने में मदद करेगा। आज का परिश्रम आपको भविष्य में फल देगा। हो सकता है कि आप अपने सहयोगी की जिम्मेदारी भी लें। आपकी एकाग्रता और विचार शक्ति इस समय अपने चरम पर है और इसीलिए आप अपने आसपास के लोगों की स्थिति के बारे में और भी संवेदनशील हैं। इससे आपको पिछले कुछ मतभेद सुलझाने में मदद मिलेगी। आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ सकते हैं जिससे आप काफी पहले अलग हो गए थे। यह समय आपसी मतभेद भुलाकर आगे बढ़ने का है। वाह, इसके लिए आपको कुछ झुकना ही क्यों ना पड़े। शाम का समय आपके लिए चुनौती भरा हो सकता है, लेकिन आध्यात्मिक प्रकार की एक्सरसाइजेज जैसे योग, ध्यान और ताइची आदि से आप अपनी अच्छी सेहत के रास्ते में आने वाली हर बाधा से पार पा सकते हैं। अगर कोई तकलीफ बढ़ती दिखाई दे तो उसके प्रति लापरवाह न हो, तुरंत डॉक्टर की मदद लें और उनसे कहें कि आपको कोई हल्की दवा दे दें। अगर आप अपने संबंध के बारे में कुछ कसमकस की स्थिति में थे या आपका दिमाग कई दिशाओं में भाग रहा था तो आज आप किसी निष्कर्ष पर पहुंच जाएंगे। जिनका संबंध है वे आज सगाई या शादी करने का फैसला ले सकते हैं। ग्रहों की स्थिति में बदलाव के कारण आप अपने रिश्ते को नए प्रकार से देख सकते हैं। अगर आप पहले समर्पित होने के विरोध में थे तो आज इस तरह की पहल का स्वागत कर सकते हैं। आज आप वह प्यार और खुशी को पाएंगे जो आप अपने कार्य क्षेत्र में महसूस करते थे। बाहरी दबावों और काम के बोझ की वजह से वह खुशी कहीं दब सी गई थी, पर एक खुशनुमा पल आपको यह एहसास कराएगा कि क्यों अपने ये कार्य क्षेत्र चुना था और ये क्यों आप पर इतना जचता है। आज का दिन अपने कार्य क्षेत्र में अपना रवैया बदलने के लिए अति उत्तम है। आपसे सामाजिक संपर्कों पर और ध्यान देने की अपेक्षा है। आपके आकर्षक व्यक्तित्व का सब पर प्रभाव पड़ेगा। इसके अलावे आपको उन लोगों पर भी ध्यान दें जो आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अपनी व्यस्त कार्यशैली के बावजूद सेहत का ध्यान रखें। आज आपको अपने कार्यालय पर संचार और बातचीत कौशल का विशेष उपयोग करने की जरूरत है। आपको सावधान रहना होगा कि जोर से शिकायत या किसी के पैरों में गिरने की जरूरत नहीं है। इसके बजाय आपको कूटनीति और कुशलता से दबाव के समय में कार्य करने की आवश्यकता होगी।
आपकी सफल बातचीत भी काफी हद तक आपके करियर को आगे बढ़ा सकती है। आपके अनिर्णय की स्थिति से बिना बात की परेशानी पैदा हो सकती है। परिवार से जुद्धे और रियल एस्टेट से जुद्धे हुए मुद्दों को आपको अब गंभीरता से लेने की जरूरत है। आपको इनसे संबंधित कोई पत्र प्राप्त होगा। पुरानी अधूरी अनसुलझी बातें अब आपको परेशान करेंगी और आप इन्हें सुलझाए बिना आगे नहीं बढ़ सकते। आप अपने व्यस्त जीवन में भी सही तरीके से व्यवस्था बनाए रखने की अपनी काबिलियत को तभी तक बनाए रख सकते हैं जब तक आप संतुलित खाना खाएं, नियमित रूप से एक्सरसाइज करें और अपनी शारीरिक आवश्यकताओं का अच्छी तरह से ध्यान रखें। एक्सरसाइज न छोड़ दें। अगर किसी दिन खाना न भी बना सकें तो रेस्टोरेंट में खाने या फ्रोजन खाने से बचें। ऐसी स्थिति में उबला हुआ खाना खा सकते हैं। आप स्वास्थ्यकर जीवन शैली से बस एक कदम दूर हैं। आप आज बेचैन और असुरक्षित महसूस कर सकते हैं। आपको अपने पार्टनर की भावनाओं पर विश्वास कर पाना भी मुश्किल लगेगा। आपको अपने संबंध से एक छोटा सा ब्रेक लेकर उन कारणों के बारे में गहराई से सोचना चाहिए जिसने आपको यह सोचने पर मजबूर किया है। इस सोच विचार के बाद आपको काफी राहत महसूस होगी और आप अपने आप तथा अपने पार्टनर के बारे में विश्वस्त अनुभव करेंगे। आप ऐसे लोगों को खोजने की कोशिश करें जो आपके लिए कुछ उपयोगी जानकारी की आपूर्ति कर सकते हैं। आप कुछ बड्ढा सोच रहे हो और इस जोखिम को लेने के लिए यह सही समय है। महत्वहीन मुद्दों के हल के लिए अपने समय की बचत करें। जितनी चादर हो उतने ही पैर फैलाए, अर्थात आमदनी के हिसाब से धन का व्यय करें। यदि संभव हो तो अपनी सफलता का जश्न मनाने का इरादा स्थगित कर दे। आपके दिमाग में आज कोई अद्भुत विचार आएगा और आपको इसे हाथों हाथ केवल इसीलिए रद्द नहीं कर देना चाहिए क्योंकि आपको इसका हो पाना मुश्किल लग रहा है। आज बड्ढा सोचने और ऊंचाइयों को छूने का दिन है। ऐसा करने के लिए आपको बाधाओं की सूची बनाकर अच्छी योजना बनानी अही और आप पाएंगे कि परेशानियों से खुद ब खुद समाधान नजर आने लगेंगे। आपकी भावनाएं आज उफान पर रहेंगी और आपको खासा परेशान करेंगी। अपनी भावनाओं के तूफान में बहकर कोई भी फैसला करने से पहले एक बार फिर से सोच लें। इस स्थिति में थोड़ी राहत पाने के लिए वे कार्यकलाप करें जो आपको सबसे ज्यादा पसंद हैं। इस तरीके से आप मानसिक रूप से संतुलित होने तक अपने ध्यान को बांट पाएंगे। आप जैसा रोमांटिक पार्टनर चाहते थे, आपकी उस इच्छा में अब कुछ बदलाव आ गया है, ऐसा आपको लगेगा। आप अभी बनावटी सा रोमांस कर रहे हैं, लेकिन अब आप इसके बारे में गंभीरता से सोचना शुरू कर देंगे और रोमांस में अपने हमसफर को तलाश करने की कोशिश करेंगे।
इससे आपको कुछ समस्याएं हो सकती हैं, क्योंकि अच्छे हमसफर इतनी आसानी से नहीं मिलते, लेकिन आप इन सब चुनौतियों के लिए भावनात्मक रूप से तैयार हैं। आपका मन अभी आनंद और प्रेम की तरफ भाग रहा है, हालांकि इसके विपरीत आपका मन हमेशा कार्यों में उलझा रहता है, लेकिन यह ठीक है। काम से एक दिन की छुट्टी ले और अपने दिन का आनंद लें। ज्यादा चिंता न करें, क्योंकि आपको आनंद लेने और कार्य करने की सीमा झात है। कार्यस्थल पर प्रबंधन आपके काम से बहुत प्रभावित है और आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। यह समय मजे और स्वतंत्रता दोनों में से किसी एक को चुनने का है। अगर आप जिम्मेदार हैं तो आपको स्वतंत्रता भी मिल ही जाएगी। हालांकि अत्यधिक परिश्रम के बाद भी आप अपनी मंजिल पर तो नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन बाद में आपको इसका फल जरूर मिलेगा, इसलिए परिश्रम करते रहें। वित्तीय स्थिति के लिए भी परेशान न हो, समय के साथ ठीक होती जाएगी। आप बाहर से तो शांत स्वभाव के आदमी हैं, लेकिन अंदर से आप भावनाओं के तूफान में फंसे रहते हैं। आपका शरीर भी अब इसी पैटर्न पर काम करता है और आपको कई बार ऐसी शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है जिसके लक्षण आपने कभी पहले नहीं देखे। इसका सबसे अच्छा समाधान यही है कि जब तक आप अपने नजदीकी डॉक्टर के पास नहीं जाते तब तक अपने शरीर को संतुलित करने के लिए खूब सारा पानी पिएं। प्यार, रिश्ते और परिवार अब आपका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे। आज आप अपने बच्चों के साथ कुछ गुणवत्ता समय बिताएंगे। आपको यह याद दिलाया जाएगा या एहसास होगा कि आपके लिए महत्वपूर्ण क्या है और जिसकी वजह से आप निर्णायक कदम लेंगे जिसने काफी समय से आपको परेशान किए हुए था। अपने परिवार के साथ गुणवत्ता समय बिताने के कारण तनाव घटाने में भी आपको मदद मिलेगी जो आपके मन मस्तिष्क पर हावी था। आपके कार्यस्थल पर कोई अपने घमंड में अपनी उपलब्धियों को गिना सकता है, परंतु आप बुरा न माने क्यों कि वह आपको बुरा महसूस कराना चाहता है। आपने इस अनुपात में पहले ही इन उपलब्धियों को छुआ है। वित्तीय मोर्चे पर आपको पहले ही आपकी जरूरत या उससे ज्यादा ही मिला है जिसे आप संजो के रख सकते हैं।